देखिए यहाँ पे हमें क्वेश्चन दे रखा है कि हमें सम करना है ऑड नंबर्स का, और ऑड नंबर्स जो हैं वो फर्स्ट इस तरह दे दिए जाएंगे कि फर्स्ट एन ऑड नंबर्स का सम निकालिए, ठीक है, फर्स्ट ट्वेंटी ऑड नंबर्स का सम निकालिए, फर्स्ट ट्वेंटी फाइव ऑड नंबर का सम निकालिए। सो, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है कि one plus three plus five plus up to forty nine, तो अगर हम इन सारे ऑड नंबर्स का सम फोर्टी नाइन तक ऐड करते हैं, इसको सम करते हैं, तो ये कितना रिजल्ट आएगा। अच्छा, क्वेश्चन जरूरी नहीं इतना छोटा गिवन होगा, क्वेश्चन को लेंदी भी बनाया जा सकता है कि अगर हम वन से लेके नाइन्टी नाइन तक सारे ऑड नंबर्स का सम करते हैं, मतलब one three five seven nine eleven thirteen fifteen seventeen nineteen up to ninety nine तक सारे ऑड नंबर्स का अगर हम सम करते हैं तो वो सम कितना होगा और उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट ऐड करने बैठेंगे तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। तो इसको हम किसी फॉर्मूला से या किसी ट्रिक से किस तरह से सॉल्व करते हैं, आइए जानते हैं। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। तो जैसे यहाँ पे हमारे पास एक क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि वन प्लस, इसको थोड़ा चेंज कर लेते हैं मार्कर को। सो क्वेश्चन है one plus three plus five और अप टू कहाँ तक हम सम कर रहे हैं, अप टू फोर्टी नाइन हम सम कर रहे हैं। ये कितना होगा, वन से लेके फोर्टी नाइन तक सारे ऑड नंबर्स का हम सम कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको एन कैलकुलेट करना है। देखिए एन क्या होता है, एन का मतलब होता है last term plus one divided by two. तो ये हमारा एन कैलकुलेट हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे वन से लेके फोर्टी नाइन तक के ऑड नंबर्स का सम कर रहे हैं तो एन कितना निकल जाएगा, लास्ट टर्म कितनी है फोर्टी नाइन, तो forty nine plus one divided by two, तो फिफ्टी डिवाइडेड बाय टू कितना होता है ट्वेंटी फाइव। सो यहाँ से एन की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव। तो एन तो ट्वेंटी फाइव आ गया, बट जो हमारा आंसर होगा ना वो क्या होगा, एन स्क्वायर होगा। तो जो एन आया है ना उसका स्क्वायर कर देना है। जैसे ट्वेंटी फाइव आया है तो ट्वेंटी फाइव का हम स्क्वायर कर देंगे तो result will be six twenty five. So अगर वन से लेके हम फोर्टी नाइन तक के सारे ऑड नंबर्स का सम करते हैं तो वो कितना आएगा, वो आएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव। सो ऐसा ही एक और क्वेश्चन देखते हैं हम। जैसे वन से लेके नाइन्टी नाइन तक सारे ऑड नंबर्स का हमको सम करने के लिए बोला जाता है अप टू नाइन्टी नाइन, तो फिर कैसे सॉल्व होगा। तो सबसे पहले क्या करना है, एन कैलकुलेट करना है। एन कैसे कैलकुलेट होता है, last term plus one divided by two. तो लास्ट टर्म कितनी है नाइन्टी नाइन, इसमें हम करेंगे प्लस वन और डिवाइड करेंगे टू से, तो नाइन्टी नाइन प्लस वन कितना होता है हंड्रेड, एंड हंड्रेड बाई two होता है हमारा फिफ्टी। तो एन की वैल्यू आ गई कितनी फिफ्टी। अब हमें आंसर लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एन स्क्वायर करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, फिफ्टी का स्क्वायर, और फिफ्टी का स्क्वायर कितना होता है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो ये हमारा सम आ जाएगा वन से लेके नाइन्टी नाइन तक के सारे ऑड नंबर्स का। तो I hope guys आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि ऑड नंबर्स का कैसे फर्स्ट एन ऑड नंबर्स का हम सम कैसे निकालते हैं। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो।